हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद और आप देख रहे हो floor plan hub channel. So so, इस ट्यूटोरियल वीडियो में मैं यहाँ पे आ, कुछ AutoCAD से रिलेटेड यहाँ पे कंटेंट लाया हूँ। सो, काफ़ी लोग ने मुझसे यहाँ पे पूछा कि सर हमने यहाँ पे फिट इंचेस में अपनी ड्राइंग क्रिएट की है, बट जब हम यहाँ पे क्लाइंट को शेयर कर रहे हैं या कॉन्ट्रैक्टर को शेयर कर रहे हैं या कोई इंजीनियर को शेयर कर रहे हैं, सो वो हमसे डिमांड कर रहे हैं कि हमें जो ड्राइंग है वो मीटर या एमएम वगैरह में चाहिए। सो, इस वीडियो का हमारा मेन मोटो रहेगा कि अगर आपने कोई भी ड्राइंग फिट इंचेस में बना रखी है और उसको अगर आपको यहाँ पे मीटर्स में रिप्रेजेंट करना है या फिर उसको मीटर में कन्वर्ट करना है, सो वो हम यहाँ पे किस तरह से करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पे वीडियो को। सो, सबसे पहले तो यहाँ पे हम बात करें, सो जो अगर आपको कोई भी ड्राइंग फिट इंचेस से मीटर में कन्वर्ट करनी है तो उसके हमारे पास यहाँ पे थ्री मेथड्स है। सो, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख पा रहे हो, तो सबसे पहला मेथड है यहाँ पे आपका ऑल्टरनेट यूनिट चेंज करने का, दूसरा है कि आप प्राइमरी यूनिट को ही चेंज कर दीजिए, और तीसरा है कि आप कंप्लीट प्लान की स्केल को यहाँ पे चेंज करके आप उसको एमएम में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब इसको किस तरह से करना है, सो तीनों मेथड्स के लिए मैं यहाँ पे थ्री वीडियोस अपलोड करूँगा in the next upcoming days, ठीक है। सो आज की जो हमारी यहाँ पे वीडियो रहेगी वो रहेगी यहाँ पे ऑल्टरनेट यूनिट के बेस पे। ऑल्टरनेट यूनिट का मतलब क्या हुआ कि सिंपली आपकी जो हमारी फिट इंचेस की यूनिट है हम उसको भी डिस्प्ले करेंगे और साथ ही में उसके बगल में हम यहाँ पे मीटर की भी जो भी वैल्यू होगी वो भी हम यहाँ पे अपने प्लान में रिप्रेजेंट करेंगे। सो एग्जाम्पल के तौर पे हमने यहाँ पे एक प्लान यूज़ किया, तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो G, this is a G plus two building plan, जो कि यहाँ पे आपका डायमेंशन है ये फिट और इंचेस में क्रिएटेड है। और अगर हम यहाँ पे यूनिट्स को चेक करें, तो अगर आप यूनिट देखोगे तो यहाँ पे टाइप इंजीनियरिंग है और आपका इंसर्शन स्केल इंचेस में सेट है, ठीक है। सो, अगर आपने ये सेटिंग सेट कर रखी है और इस बेसिस पे आपको यहाँ पे अपने ड्राइंग को एमएम में शो करना है, यानी कि अगर मैं एक एग्जांपल का मतलब एक डायमेंशन का यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ तो ये डायमेंशन भी आपकी शो हो और साथ ही में इसके बगल में एक डायमेंशन आ जाए जो कि आपका यहाँ पे मीटर में वो उस डायमेंशन को शो करता हूँ, ठीक है। मतलब इसी का एक तरीके से कन्वर्जन आ जाए यहाँ पे मीटर में। सो, कैसे करेंगे इसको, चलिए देखते हैं यहाँ पे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपको देखना होगा कि आपने ये जो डायमेंशन बनाई है ये किस डायमेंशन स्टाइल में बनाई है। सो, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा, सेलेक्ट करके मैं यहाँ पे कंट्रोल वन दबाऊंगा तो यहाँ पे आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पे हमारी जो डायमेंशन स्टाइल सेट है ये हमने home cad के बेसिस पे सेट की थी, ठीक है। हमने यहाँ पे जो स्टाइल क्रिएट की है डायमेंशन स्टाइल वो home cad नाम से यहाँ पे हमने क्रिएट किया हुआ है। ओके, सो हम यहाँ पे डी एंटर करेंगे, D enter for dimension style manager, और यहाँ पे जो home cad स्टाइल हमने क्रिएट किया है इसको हम यहाँ पे एडिट करेंगे, यानी कि मॉडिफाई करेंगे। सो हमने अपने स्टाइल को सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जो मॉडिफाई का ऑप्शन आ रहा है इस मॉडिफाई पे हमको क्लिक करना है।
देन इसके बाद यहाँ पे आपका आता है प्राइमरी यूनिट और साथ ही उसके बगल में आता है alternate unit. So primary unit तो हमारी ऑलरेडी सेट है, यानी कि इंजीनियरिंग प्रिसीजन आपका, तो प्राइमरी यूनिट से हमें यहाँ पे छेड़छाड़ नहीं करनी है। So we have to go to this alternate unit tab. अब इसमें क्या करना होगा, सबसे पहले यहाँ पे जो डिस्प्ले ऑल्टरनेट यूनिट का ऑप्शन है इस पे हमें यहाँ पे टिक करना होगा। तो जैसे यहाँ पे मैं टिक करूँगा, ठीक है, ये हमारा ऑल्टरनेट यूनिट की जितनी भी सेटिंग्स है यहाँ पे ऑन हो जाएंगी। देन इसके बाद आता है यहाँ पे यूनिट फॉर्मेट। सो मीटर एक टाइप का आपका यहाँ पे डेसिमल फॉर्मेट में हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। सो हम यहाँ पे डेसिमल सेलेक्ट करेंगे। फिर प्रिसीजन, यानी कि जो आप यूनिट दिखाना चाहते हो कितने डेसिमल प्लेसेस तक दिखाना चाहते हो, फॉर एग्जांपल 10.12 मीटर या समथिंग जो भी आपको चाहिए, तो आप यहाँ पे अप टू एट डेसिमल प्लेसेस तक अपनी प्रिसीजन स्केल को सेट कर सकते हो। So simply let us go for two decimal places. और अगर मैं अभी यहाँ पे सिंपली ओके पे क्लिक करूँगा और अगर मैं यहाँ पे क्लोज पे क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे एक ऑल्टरनेट यूनिट यहाँ पे साथ में आ गई है, ठीक है। बट अगर मैं यहाँ पे एक तरीके से कन्वर्ट करके सोचूं कि अगर मैं 13 फीट 9 इंचेस को मीटर में कन्वर्ट करूं, so it is coming approximately 4191, जो कि गलत है आपका यहाँ पे। तो इसको यहाँ पे हम कैसे सही करेंगे चलिए देखते हैं। सो अगेन डी एंटर करेंगे। डी एंटर करने के बाद यहाँ पे मॉडिफाई पे आएंगे। मॉडिफाई पे आने के बाद यहाँ पे आपके पास एक ऑप्शन आता है मल्टीप्लायर फॉर ऑल्टरनेट यूनिट। यहाँ पे पड़ा है 24.40। अब यहाँ पे हमें क्या गेम करना है, हमें यहाँ पे ये करना है कि जो हमने यहाँ पे मेन इंसर्शन स्केल है हमारी, यानी कि जो हमने यहाँ पे स्केल सेट की है वो इंचेस में सेट की है। सो हमें यहाँ पे ये कन्वर्ट करना होगा कि यहाँ पे one inches is equal to how many metre, वो जो हाउ मैनी मीटर वाली वैल्यू है वो हमें यहाँ पे फिल करनी होगी। So one inches is equal to zero point zero two five four metres, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ पे प्रीफिक्स एंड सफिक्स का ऑप्शन आता है, ठीक है, कि अगर आप यहाँ पे अपने डायमेंशन के आगे या पीछे कोई एक अल्फ़ाबेट या कोई चीज़ ऐड करना चाहते हो तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। सो प्रीफिक्स अगर आपको ऐड करना है तो प्रीफिक्स करिए, सफिक्स करना है तो सफिक्स करिए। तो मैं यहाँ पे सफिक्स में एम टाइप कर देता हूँ, यानी कि मीटर्स। और जैसे यहाँ पे आप ओके पे क्लिक करोगे, क्लोज पे क्लिक करोगे, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 13 feet 9 inches is equal to 4.19 metre. अब इसको हम कंफर्म कर लेते हैं। कंफर्म करने के लिए हम यहाँ पे feet to meter, ठीक है। सो यहाँ पे आपका 13 फीट 9 इंचेस है, ठीक है। सो 13 फीट, अब 13 फीट तो हमने यहाँ दिया, बट यहाँ पे आप देखोगे हमारे पास वहाँ पे 9 इंचेस भी अवेलेबल है। सो यहाँ पे 9 इंचेस तो नहीं सकते, दे सकते हम, यहाँ पे इसको वैल्यू को डेसिमल में कर सकते हैं। सो डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके पास कोई वैल्यू जैसे कि 13 फीट 9 इंचेस है, इसको हमें डेसिमल में करना है। सो ये जो 9 इंचेस वैल्यू है, ये जो 9 इंचेस वैल्यू इसको हम डिवाइड कर देंगे 12 से, तो ये आ जाएगा 0.75, यानी कि कंप्लीटली फिट में कितना हो जाएगा 13.75 फिट, ठीक है। तो यहाँ पे हम वैल्यू दे देंगे 13 पॉइंट सेवन फाइव फीट। तो यहाँ पे आपका देखो मीटर्स में वैल्यू कितनी आ गई, 4.191। और अगर हम यहाँ पे अपने AutoCAD प्लान के देखें तो यहाँ पे 4.19, अब हमने यहाँ पे precision up to 2 decimal places तक सेट किया था तो ये यहाँ पे दिखा रहा था। आप यहाँ पे कंप्लीटली देख सकते हो कि जो भी आपके पास यहाँ पे यूनिट्स थी उसमें यहाँ पे आपका फिट का वैल्यू भी यहाँ पे दिखा रहा है और साथ ही में यहाँ पे मीटर्स का भी वैल्यू दिखा रहा है। तो ये था आपका यहाँ पे सिंपली मेथड 1। बस इस वीडियो में हम यहाँ पे इतना ही रखेंगे, बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ पे बताएंगे कि अगर आपको कंप्लीट प्राइमरी यूनिट को चेंज करना है सो वो आप किस तरह से कर सकते हो। So thank you so much everyone for watching this video. मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care everyone.